Hello everyone, welcome back to our channel. मेरे सारे दोस्त कैसे हो सब लोग? मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली हमेशा स्वस्थ रहे और खुश रहे, यही मेरी Abhilasha है। आज का जो हमारा व्लॉग है वो बहुत ही स्पेशल है, रेनी डे वाला है। कल बहुत लोग पूछ रहे थे ना हमारे यहाँ बारिश हो रही है कि नहीं, तो कल तो नहीं हुई थी भुसावल में, लेकिन आज सैटरडे यहाँ सारा दिन तो मौसम एकदम बादल वाला था, लेकिन शाम के बाद अभी बाहर बारिश हो रही है, आवाज़ आ रही है घर में बारिश की, धीमी धीमी हो रही है, बहुत तेज़ तो नहीं हो रही है लेकिन हो रही है। और जब बारिश हो रही हो तो हमारी चटोरी फैमिली है, कुछ तला भुना चाहिए इनको, और हरी मटर का सीज़न है, तो आज मैं एक रिक्वेस्ट पूरी करने वाली हूँ। किसी ने मुझे कुछ दिनों पहले ही बोला था मटर की कचौरी, तो मुझे दिमाग में था और आज चूँकि कुछ बनाना है स्पेशल, तो मैं आज बनाने वाली हूँ डिनर के लिए हरे मटर की कचौरी, और साथ में मैं केक बनाऊंगी, CHOCOLATE CAKE। Christmas आ रहा है, बहुत से लोगों को आइसिंग भी करनी होगी, तो जो आज मैं केक का बेस बनाऊंगी उसे आप, अ, किसी भी डेकोरेशन, डेकोरेटिव केक के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसमें आज हम लोग दही भी नहीं डालेंगे और एग भी यूज़ नहीं करेंगे, फिर भी बहुत ही मॉइस्ट केक बनेगा। तो मैं केक भी बनाऊंगी। तो आज थोड़ा बेकिंग वाला मूड है मेरा, तो चलो आज का ब्लॉग देखते हैं।
जैसा कि डेली करती हूँ मैं, जब भी मुझे रात की शूटिंग करनी होती है या घर में ही काम शुरू होते हैं तो छः बजे के बाद ही अक्सर होते हैं। और मौसम बहुत ही प्यारा था आज का, ना ठंडी थी ना गर्मी थी, बादल जैसे सारा दिन था, लेकिन आलस खूब हो रहा था दोपहर में। फिर लंच के बाद वही बच्चों की दूध और मेरी चाय, ये सारी चीज़ें हो गई रह रह के, फिर सब बर्तन वर्तन निपट गए, सब अपनी अपनी जो शाम की टाइमिंग है वैसे ही बैठ गए। जैसे शुभम की वो क्लास होती है ट्यूशन वाली और शुभी अपना सेल्फ स्टडी के लिए बैठी। दोनों अलग अलग रूम में इसलिए बिठा ले गए हैं कि एक साथ बैठते हैं तो शोर होने लगता है, समझ ही गए ना, टॉम एंड जेरी, और फिर मुझे रेफरी बनना पड़ता है। और मैंने यहाँ पर, अ, दो कप मटर लिए हैं और पानी डाल करके इनको गर्म करने रखा है। गर्म करना मतलब बॉईल करना है। और इंडक्शन में मेरे डोंगे, कटोरे, कटोरियाँ सब यूज़ होते हैं, यानी फ्लैट बॉटम जिनकी भी होती है वो सारे बर्तन चलते हैं। तो मैंने अभी फ्रिज से निकाली थी ये मटर, जो मैंने कल दाने निकाल के स्टोर करके रखे थे, और ये वही हैं। तो ये देखो ऐसे हाथों से दब जाएं, इस तरीके का ही चाहिए था। और अभी गर्म पानी है जिसमें मैं ये मटर रहने दूँगी। तब तक मैंने यहाँ पर और तैयारी वैयारी करी, अदरक, हरी मिर्ची, हरा धनिया और ये सब पास में रखा। इस थाली में मैंने निकाला है दो कप maida और हाफ कप गेहूं का आटा। हाफ कप ही डाला मैंने गेहूं का आटा, और एक चम्मच अजवाइन डाली है और नमक स्वाद के अनुसार डाला है।
करीब चार पाँच चम्मच के करीब मैंने तेल डाला है। तेल डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सबसे पहला काम होता है जब भी मोयन लगाएँ तो नमक और जो भी आपने अजवाइन या कलौंजी डाली होती है, ऑयल डाल करके अच्छे से पहले मल लो। तो पूरा मल लिया है और जब ये मल रही हूँ तो मुझे अभी उस दिन वाली याद, बात याद आ रही है, दीपावली के टाइम पे वो जो लोग आए थे जिन्होंने बनाया था सबका कॉमन में सेव और खस्ता वगैरह, तो उनको देखा मैंने मोयन लगाने के लिए ना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है पहले रगड़ लो तेल को, आटे या बेसन जिसमें भी हम लोग करते हैं, तो बहुत अच्छा डो बनता है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एकदम सख्त डो बनाना है। मैं चाहती तो गेहूँ के आटे का भी कर लेती, पर सच पूछो कचौरियाँ खानी हैं तो वो ना फिर पूरियों जैसा लगने लगता अगर सिर्फ हम गेहूँ का आटा लेते। अब हमारे यहाँ मतलब <laughs> खा लेते हैं लोग ऐसा मैदा वैदा कभी कभार की, रोज़ रोज़ तो नहीं बनता ना। और अब मैंने ये ढका इसको अच्छे से, टाइट ही है डो, और ढक करके रख देना है। ढक के रखने से फिर वो सेट हो जाएगा। और ये मटर मैंने दूसरे बर्तन में निकाला जिसमें छेद है, ये मेरा कद्दूकस है जिसमें होल्स है ना, तो सारा पानी निकल गया, मतलब मटर को हमें पानी निकाल के रखना था। अब मैंने कढ़ाई रखी है जिसमें दो तीन चम्मच जितना तेल डाल करके गरम किया। एक चम्मच मैंने जीरा डाला है और ये एक चम्मच सौंफ डाला है। सौंफ ज़रूर डालना, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, मोटी वाली सौंफ। और हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, थोड़ी सी हींग डाली है, एक चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ डाला। अब अदरक, हरी मिर्ची, हींग, सौंफ, जीरा सब अच्छे से भून लेना है। और उबली हुई मटर डाली है, उबली हुई मटर जिसमें पानी बिल्कुल भी ना रहे ना, मैंने इसलिए उसको छेद वाले डोंगे में रखा था। और पानी निकल गया है। अब यहाँ पर एक चम्मच मैंने डाला है धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधे से भी कम हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर कम ही डालना है, मतलब बिना हल्दी के हम लोग कुछ बनाते नहीं हैं, इसलिए डालना है। और बहुत पीला पीला सा भी ना बने, सब्जी वाला रंग जो होता है ना सुरख, वो ना हो। बस ऐसे डाल करके हल्के ही मसाले हैं, छोटी चम्मचों का जो मैं यूज़ करती हूँ उससे ही सूखे मसाले डाले हैं, कुछ पता भी नहीं चल रहे मसाले। और ये अब मैंने डाला है आमचूर पाउडर, तो एक चम्मच डाला है आमचूर पाउडर जिससे खट्टापन पता चले। और ये भुने जीरे और सौंफ का पाउडर है जो मैं पीस के रखी हूँ डब्बी में, और इसे डाल करके मिक्स कर लेना है। गरम मसाले का यूज़ मैंने नहीं किया है, आप चाहो तो डाल सकते हो, फिर वो मुझे सब्जी जैसा लगने लगता है। और ये मैंने डाला नमक स्वाद के अनुसार। अब नमक डालने के बाद भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखो तेल बहुत कम है, इसीलिए वो मसाले भी हल्के सूखे हैं, तो देखो हल्के से लग रहे हैं कढ़ाई पे, मतलब ऐसा ही रहना चाहिए, सिर्फ हमें मामूली सा ही हर चीज़ डालना है।
अब ये जो मटर हैं इनको हमें मैश करना है। तो या तो जैसे मिक्सी में पीसो ना तो वो चिपक के लग जाता है जार में और बहुत ज़्यादा चिकना हो जाता है। तो इसलिए मैं अक्सर इस, इससे जो मैशर है इससे ही पूरा मैश कर लेती हूँ। जैसे पाव भाजी में हम लोग भाजी मैश करते हैं तो एक बार पूरे मटर को दबा दिया अच्छे से, उसके बाद कलछी से ऐसे प्रेस करते हैं, मतलब खड़े खड़े मटर ना रहें और सारे के सारे मटर हमारे मैश हो जाएं। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये है भुना हुआ बेसन, ड्राई रोस्ट किया हुआ बेसन मैं एक डब्बे में भर के रखती हूँ। तो मैंने करीब तीन चम्मच ये बेसन डाला है, दो या तीन ऐसे ही लगेगा जो, जो ये दो कप मटर हैं, दो चम्मच तीन चम्मच के अनुसार। तो इससे क्या हुआ, जो हल्का सा इसमें तेल था या अलग-अलग मसाले थे, अब ये बेसन डाल करके मिक्स करके भून लिया। बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दिया। तो आप देख ही रहे हो सारा कुछ समेट गया एक साथ, मतलब अलग-अलग से तेल नहीं है ना मटर है, वो बाइंड हो गया अच्छे से, बाइंडिंग का काम किया। और इससे आपकी स्टफिंग बिल्कुल भी फैलेगी नहीं, बहुत ही बढ़िया एकदम ड्राई। ये मटर की जो स्टफिंग है ना, आप समोसा। और अब मैंने लिया है एक बर्तन में maida, ये दो कप maida है और इसमें मैं डाल रही हूँ cocoa powder यानी चॉकलेट पाउडर। मैं हर्शीज़ का चॉकलेट पाउडर यूज़ करती हूँ और यहाँ पर 6tbsp cocoa powder डाला है। मैं आज याद से डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी सारे Ingredients, मैं भूल जाती हूँ हर बार काम के चक्कर में। ये मैंने डाला baking powder 1 teaspoon और baking soda 2 teaspoon. आज की जो रेसिपी है एकदम डिफरेंट है, इसमें ना ही मैं दही डालूंगी, ना मिल्क पाउडर, ना ही कॉर्नफ्लोर, ये बिल्कुल अलग है और बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। अब maida और ये जो cocoa powder है, baking powder, baking soda, सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। 1/3 cup गर्म पानी है और इसमें 1 टीस्पून coffee डाली है। अब अच्छे से मिक्स कर देना है coffee को, तो गर्म पानी रहना चाहिए जिससे coffee घुल जाएगी जल्दी से, अच्छे से घुलेगी। इसको हम साइड में रख लेंगे। अब आती है बारी टिन की। यदि आप आइसिंग करना चाहते हैं तो आप किसी भी शेप का जो भी आपके पास है, जैसा कि मैं दिखा रही हूँ, मेरे पास ये फ्लावर वाली टिन है, स्क्वायर है, हार्ट शेप है और ये जो, अ, गोल वाले हैं सर्कल, ये तीन का साइज़ है। ये देखो ऐसे ऐसे मेरे पास न्यू और रखे हैं। ये हार्ट वाला है ना, इसका भी तीन का सेट है। जब आइसिंग करने के लिए केक की शेप चाहिए तो ज़्यादातर स्क्वायर या फिर राउंड बनाते हैं हम लोग। मुझे आपने अक्सर बर्नडेट केक देखा है। एक्चुअली मैं आइसिंग कम करती हूँ, बच्चों को इतना पसंद नहीं है, बाहर रखो तो रख नहीं सकते आइसिंग वाले केक, दो तीन दिन फ्रिज में रखो तो सख्त हो जाते हैं। किसी ओकेज़न में साल में दो तीन बार नंबर आता है। मैं ऐसे ऑर्डर्स लेती नहीं हूँ केक की कि मैं रेगुलर्स बनाऊँ, तो घर के हिसाब से मुझे ना टी टाइम वाले अच्छे लगते हैं जो दो तीन दिन खाए जा सके, तो मैं ज़्यादातर बिना आइसिंग बनाती हूँ। ये तो सिर्फ चार छः रखे हैं, और भी हैं मेरे पास सिलिकॉन के भी तीन चार हैं नए अभी और कुछ न्यू पैक्ड रखे हैं, टिन भी हैं अलग शेप वाले, वो भी खजाना <laughs> बेकिंग वाला अलग ही है। लेकिन देखो आज फिर से मैं बंडेट पे आ जाती हूँ हमेशा। मैं कुछ इस तरह का बनाना चाहती हूँ कि तीन चार दिन खाया जाए, तो ये मैं ये वाला बंडेट यूज़ कर रही हूँ आज। इसकी साइज़ काफ़ी बड़ी है, शेप भी मतलब ब्रॉड है ना ये, तो काफ़ी अच्छा सा बड़ा सा केक बनने वाला है, क्योंकि दो कप मैदे से हम जो बनाएंगे, और चूँकि मिल्क मेड वाला केक है तो वो बहुत टेस्टी भी होता है। इसको मैंने ग्रीस किया है और मल maida डस्ट करी है, और अब मैंने मटर ढक दिया है क्योंकि अब ठंडा हो गया है कटोरा, पहले गर्म था ना इसलिए नहीं ढका था। ये मैंने पिसी हुई चीनी ली है हाफ कप एक दूसरे बाउल में, और मिल्क मेड है। ये एक बार केक बनाया था, अभी मिल्क मेड यूज़ किया था, तब से ये टिन रखी है। और एक वीवर है, उनकी खास रिक्वेस्ट थी कि मिल्क मेड जो रखा है उसका केक कब बनेगा, बार बार याद दिला रही थी वो मुझे। आज मुहूर्त निकला है इनका दूसरी बार। तो ये हाफ कप मिल्क मेड डालेंगे। मिल्क मेड से केक का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पर मैंने हाफ कप लिया है ऑयल, ये सनफ्लावर ऑयल है, लेकिन आप इसमें बटर डालेंगे ना तो पूछो मत कितना टेस्टी केक बनेगा। मैंने यहाँ पर ऑयल यूज़ किया है। एक्चुअली बटर वाले केक में भी वही है, फ्रिज में रखो तो हार्ड हो जाता है, बाहर दो तीन दिन रखने का मन नहीं करता है, और ऑयल वाला मॉइस्ट रहता है। ये मैंने एक चम्मच one teaspoon pineapple essence use किया है, क्योंकि मुझे इस बार वैनिला मिला नहीं था मार्केट जब गई थी साईं जीवन में, इसलिए मैंने पाइनएप्पल डाला। और हमारे यहाँ पसंद करते हैं पाइनएप्पल या वैनिला, और कोई बहुत कम ही डालती हूँ मैं। आप यहाँ पे कोई भी एसेंस यूज़ कर सकते हैं। अब ये मैंने लिया है मिल्क, तो मिल्क नॉर्मल होना चाहिए टेम्परेचर में, और हाफ कप है। अब हम डालेंगे ये जो हमने maida मिक्स किया है इसे डालेंगे और इसे अच्छे से, तो जो टोटल मिल्क यूज़ करेंगे हम थ्री फोर कप मिल्क है। तो पहले मैंने हाफ डाला था, निकाल के रख लिया था थ्री फोर कप मिल्क, और फिर ये maida डाला, फिर उसको मिक्स किया और फिर से बाकी का दूध डाला। मतलब बैटर आपका स्मूथ होना चाहिए, किसी भी तरीके की इसमें लम्स नहीं हो, मतलब बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत गाढ़ा भी नहीं। और अब ये जो मैंने पानी और कॉफ़ी मिक्स करके रखा है इसे डालेंगे। ये पानी आप पहले डाल सकते हैं या बाद में, <laughs> मैं तो भूल गई थी <laughs> जब मैं दूध डाल के मिक्स करी तो मैं सोच रही हूँ ये इतना ठीक है, ऐसा कैसे हुआ। फिर <laughs> मेरी नज़र गई, कप सामने रखा है तो जल्दी से उठाया मैंने बिना देरी किए। अब मिक्स किया है मैंने ये कॉफ़ी वाला पानी और अब बैटर एकदम परफेक्ट है। अब इसको आप ये देखो इस तरीके का गाढ़ा होना चाहिए, मतलब बहुत गाढ़ा नहीं हो, बहुत पतला नहीं, अब परफेक्ट आया है। तो बस अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना। ये देखो इस तरीके का गाढ़ा होना चाहिए।
और coffee पाउडर मिक्स करने से क्या होता है, CHOCOLATE CAKE जो होते हैं उनका कलर बहुत अच्छा वाला डार्क आता है और उनका टेस्ट भी अच्छा होता है। coffee मिक्स ज़्यादातर CHOCOLATE CAKE में थोड़ी सी coffee डालने से अच्छा रहता है। और ये जो बेस अभी मैंने बैटर मिक्स किया, इसे आप आराम से किसी भी प्लेन टिन में बना सकते हैं। चूँकि मैं इसको ऐसे रेगुलर खाने के लिए बना रही हूँ बिना आइसिंग का, तो मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू, बादाम, अखरोट और किशमिश दोनों पीली और काली, और दो रंग की टूटी फ्रूटी, यानी टोटल ये देखो सेवन दिख रहे हैं ना, ड्राई फ्रूट्स हैं इसमें, किशमिश दो रंग की, काजू, बादाम और अखरोट है, वॉलनट, और ये दोनों टूटी फ्रूटी। थोड़ा थोड़ा लिया तब भी वो इतना सारा हो जाता है। लेकिन अब प्लेन केक खाने में कुछ ड्राई फ्रूट्स रहते हैं तो और भी टेस्टी लगता है। और अभी अभी किसी ने मुझे बोला है दो तीन दिन पहले ही कि ड्राई फ्रूट केक बनाएं। बस ये देखिए एगलेस। और अब जब ड्राई फ्रूट्स मिक्स करा है उसके बाद 2 tbsp vinegar डाल रहे हैं। vinegar डालने से बहुत सारे लोग सवाल करते हैं, दूध डाला है तो कोई vinegar डालता है क्या? <laughs> एक बार मुझे याद है एक केक में मैंने डाला था, तब से तो मैंने कितने दिन नाम ही नहीं लिया। डालते हैं <laughs> सॉफ्ट बनता है एकदम। और जैसे ही vinegar डाल के फेंटते हैं ना, तो जैसे वो इडली वाला बैटर नहीं हम लोगों का, और वो ढोकले वाला बैटर कैसे हल्का हो जाता है, वैसे ही होगा। बहुत सॉफ्ट मॉइस्ट केक बनता है vinegar वाला जो केक होता है ना, बहुत बढ़िया इसका रिजल्ट आता है। और अगर आप ये बिना ड्राई फ्रूट के केक बना रहे होंगे प्लेन टिन में, जैसा कि मैं बता रही हूँ, आपको आइसिंग करना होगा क्रिसमस के लिए या न्यू ईयर के लिए, तो आप आंख बंद करके same to same recipe follow करना, ड्राई फ्रूट मत डालना और आप प्लेन टिन में बनाना, इतना बढ़िया चॉकलेट बेस तैयार होगा। एक्चुअली ये बेस ही है, हमने ड्राई फ्रूट डाल दिया, वो बात है। अब ये अच्छे से टैप कर लो टिन को ताकि एयर बबल्स निकल जाएं। और बस अब ये रेडी हो गए हैं, सज धज के तैयार है माइक्रोवेव में जाने के लिए। <laughs> बस माइक्रोवेव ओवन को 180 डिग्री पर प्री हीट किया है मैंने। कन्वेक्शन मोड में ही ये केक बेक कर रही हूँ मैं, क्योंकि कन्वेक्शन में टिन यूज़ होते हैं एल्यूमिनियम वाले। और यदि आप इस केक को कढ़ाई या कुकर में बना रहे हैं तो आपको पूरा 55 मिनट 1 आवर लग सकता है, 60 मिनट तो आराम से लगेगा इस केक को, जो ये मेज़रमेंट दिया मैंने कढ़ाई कुकर में। यहाँ पर माइक्रोवेव में भी 50 टू 55 मिनट का टाइम पूरा लगने वाला है। और मैंने इसलिए रखा एक तरफ इसे, और फिर ये काउंटर टॉप पूरा क्लीन किया, क्योंकि बेकिंग करने के टाइम पर मैं सारा पसारा फैला देती हूँ, पता है, बहुत बुरे <laughs> सब कुछ आसपास मुझे चाहिए बिल्कुल उसी वक्त, तो सारे डब्बे डूबे सब सामने रहते हैं। अब सब हटा के आई हूँ और अब चलो कचौरी बनाते हैं, क्योंकि भुक्कड़ फैमिली हमारी, मतलब चटोरी। अब ये आई हैं मिस कढ़ाई, बैठी हैं अब, इनमें डाला जाएगा ऑयल और डीप फ्राई का काम शुरू। आज कढ़ैया चढ़ी <laughs> तो अभी दो दिन बारिश के पूरे लुत्फ़ उठाए जाएँगे हमारे घर, क्योंकि आज तो सैटरडे है और कल संडे है, समझ जाओ दो दिन की लंबी तैयारी है। मतलब कचौरी नहीं, और दूसरे <laughs> आइटम। और अब देखो परात में जो आटा रखा था मैंने इसको हटाया, कटोरा कितना सॉफ्ट केक मतलब ये जो केक ही बहुत सवार <laughs> डो तैयार हुआ है ना, एकदम नरम है। ऐसे नरम सा होना चाहिए पर ढीला नहीं है ये। ये रखने से सेट हुआ है इतना अच्छा। हमेशा पहले से ही जैसे समोसा कचौरी बनाना हो ना तो पहले से आप बना लो ये आटा तो नरम हो जाता है। मठरी में भी मैं अक्सर ऐसा ही करती हूँ, मुझे बनाना होगा शाम को तो मैं दोपहर से आटा लगा के रख देती हूँ। और ये छोटी छोटी सी बॉल्स बनाई, उनके अंदर भर दिया। अच्छे से पैक करना कचौरी का मसाला, भाई होना चाहिए मसाला, है ना, भले फट वट जाए बाहर निकल जाए, लेकिन मसाला तो होना ही चाहिए, वरना फिर स्वाद ही कैसे लगेगा। तो अच्छी सी लोई के अंदर पैक कर दो अच्छे से। और मैं अभी जैसे चार छः बॉल्स बना के इनको फ्लैट करके साइड में रखती जा रही हूँ। जैसे एक साथ चार छः चार छः बन जाएं, फिर हम चार छः एक साथ बेल लें। और बेलने के बाद जैसे ही कढ़ाई में आँच तेज़ रखें, फिर तेज़ करके फिर धीमा करके, वो जो धीमा तेज़ कर करके फ्राई करने में आसानी रहती है। एक एक बेलने में उठाओ फिर भरो, फिर टाइम लग जाता है। और इनको मैं मार्केट जैसा बिल्कुल नहीं कहूँगी, क्योंकि मार्केट में जो होती हैं कचौरियाँ बहुत हैवी होती हैं। हैवी इसलिए होती हैं, ऑयल ज़्यादा पीती हैं। पर जो मैंने आज बनाई थी कचौरियाँ खाने के बाद, मतलब जो हस्बैंड ने यही बोला, जो लोग बाहर का ज़्यादा खाते हैं, है ना, जो लोग बाहर का खाते हैं उनको पता है कि एक से ज़्यादा खाई नहीं जाती हैं, बड़ी बड़ी कचौरियाँ खूब ऑयल पी हुई रहती हैं। तो उन्होंने एक ही लाइन बोली कि बहुत अच्छी थी, अच्छी इसलिए थी क्योंकि वो बिल्कुल ऑयल लेस थी, मतलब पिया नहीं है उन्होंने, तेल नहीं पिया है, इसलिए खाने में मज़ा आया। और जो मसाला है वो तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, ऐसा मसाला तो बाज़ार में होता ही नहीं है, सवाल ही नहीं ना, वो तो मतलब खूब ज़्यादा तेल मसाले वाला रहता है और बड़ी भारी कचौरियाँ रहती है। एक खाया तो ठीक है, लालच थोड़ा सा आएगा भी, दूसरे के बाद तो काम तमाम हो जाता है, बाहर वाली बहुत हैवी होती हैं। तो अब ये सीज़न शुरू हुआ है मटर का, तो पहली बार आज मटर की कचौरियाँ घर में बन रही हैं। शुभम किस कदर शौकीन है कचौरी समोसे का, <laughs> ये मेरे से ज़्यादा कोई नहीं जानता है, क्योंकि मुझे तो मालूम है ना, उसकी एक ही फरमाइश रहती है, पापा कचौरी ले आइएगा, यहाँ मिलती है महाराष्ट्र में बड़ी बड़ी कचौरियाँ। और बस अब चल गई। ऐसे पलट पलट के फ्राई करना है, बहुत तेज़ आंच में नहीं, वरना वो बाहर से ही लाल लाल सी एकदम से हो जाती हैं, उनका कलर भी अच्छा सा नहीं आता। तो पहले मैंने कढ़ाई को तेज़ गरम किया था जितनी देर मैं बेल रही थी, फिर मैंने धीमी कर लिया है और फिर उनको अच्छे से सेकना है। जितना अच्छे सेकेंगी तो अंदर से कच्चा कच्चा नहीं रहेगा। हालांकि बहुत मोटी मोटी नहीं बनाई है, ठम ठम बिल्कुल बेला है मैंने उनको पतला किया है, फिर भी वो हल्की हल्की फूल रही हैं, खूब गोल गोल नहीं फूल रही हैं लेकिन फूल रही हैं। अब देखो जैसे दो परत तो अलग हैं, मैं ऐसे खोल के दिखाऊंगी आपको, ये देखो हर कचौरी ऐसी ही है, यहाँ पे दो तरह की कचौरियाँ आती है, एक शेगांव का बहुत फेमस है, शेगांव जैसे शिरडी है वैसे शेगांव भी है गजानन महाराज का। वहाँ की कचौरियाँ वहाँ के नाम से फेमस है, जैसे शेगांव की कचौरियाँ ऐसे लिखा होता है शॉप्स में। वो चपटी होती है पिचकी हुई सी, लेकिन दो पल्ले अलग वाली और बड़ी साइज़ की होती हैं और उनका मसाला लाल रंग का और अब सारी की सारी कचौरियाँ तैयार हो गई हैं और सबको मैंने आवाज़ दे दी है। फ्रिज से निकाला gajar ka halwa समाप्त हो गया। ये लास्ट है बैच जो बना था, परसों बना था शायद ना, तो दो, दोनों टाइम खाया जा रहा था। तो अभी जो लास्ट डब्बा खाली गरम करके मैंने चार लोगों को हिस्सा बांट कर दिया हलवा। <laughs> आज ख़त्म हलवा, फिर हलवा की तैयारी शुरू होगी। मतलब पूरा सीज़न हलवा बनेगा, दो दिन खाया जाएगा, फिर बनेगा, फिर खाया जाएगा, ऐसे ही चलता रहेगा सीज़न भर। तो बस अब कचौरियों का मज़ा लिया जा रहा है। कचौरी के साथ हरी मिर्ची बहुत पसंद की जाती है यहाँ पर, तो इन लोगों को भी वैसी ही आदत लग गई, लेकिन वो मोटी वाली मिर्चियाँ होती हैं जो फ्राई की जाती हैं, लेकिन वो तीखी नहीं होती, वो नहीं थी घर में, पतली वाली हरी मिर्ची थी। और तो बस उन्होंने साथ में ले ली अपनी मिर्ची, उनका मिर्ची के साथ ही चलता है कचौरी में। बच्चों को कुछ खास मिर्ची की ज़रूरत होती नहीं है। हलवा <laughs> जब आखिरी होता है तो और ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। वो वाली कहानी थी, मतलब अब पता है कि ख़त्म तो ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मोह से बढ़ गया है। सब खाया गया गर्मा गर्म कचौरियाँ और हलवा। आज हमारे यहाँ डिनर यही हुआ है, gajar ka halwa विंटर स्पेशल और मटर की कचौरियाँ। सबने अच्छे से खा लिया। अब मैंने बर्तन वर्तन भी पूरे साफ़ कर दिए, काउंटर टॉप पूरा क्लीन कर दिया, क्योंकि पहली वाला शिफ्ट जो था वो तो बेकिंग वाला था, दूसरा शिफ्ट कचौरियों वाला था, तो वो सब काउंटर टॉप पूरा क्लीन करने के बाद अब यहाँ का काम फ्री। और केक का एक अच्छा खासा टाइम था, फिफ्टी मिनट। इतने में तो खा पी के निपट लिए हम लोग, मतलब मैंने बना भी लिया और हम लोगों ने खा भी लिया, बर्तन भी धुल गए और वो केक बेक हो रहा है। तो बस कढ़ाई या कुकर में यदि आप बेक करेंगे तो भी सेम पोजीशन ही रहेगी। अब यहाँ से चलो चलते हैं माइक्रोवेव की ओर। और वो का काम इतने मिनट में, जैसे ही मेरा यहाँ का काम ख़त्म हुआ वहाँ पे बीप आ गई, एंड हो गया। अब मैं माइक्रोवेव खोल के दिखा रही हूँ आपको। केक बहुत ही बढ़िया बना है, लेकिन जितनी देर ये बेक हुआ है आप समझ सकते हैं खूब ज़बरदस्त गर्म है। और केक को पूरा अच्छे से ठंडा होने दें, तब मैं पलट कर दिखाऊंगी आपको। ऊपर का जो ये क्रस्ट है ये हार्ड है ना, इसको सॉफ्ट रहे, मॉइस्ट रहे, इसके लिए हमेशा नैपकिन से ढक के रखना चाहिए। तो ढक के रखने से ये एकदम नरम हो जाता है ऊपर वाला हिस्सा भी। और कल संडे है तो कल ही मैं इसको अनमोल्ड करूँगी, यानी कल पीसेस भी कट करूँगी, ठंडा हो जाएगा अच्छे से। अभी तो मीठा खाया गया है, gajar ka halwa और कचौरी खाना भी नहीं किसी को, और आपको भी दिखाना ही है मुझे, तो मैं कल इसे अनमोल्ड करूँगी। इससे क्या होगा, ये प्रॉपर अच्छे से ठंडा भी हो जाएगा, जल्दबाजी नहीं करेंगे, बहुत गर्म है। और ढक के इसको मैं रख दूँगी, तो मैं आपको कल दिखाऊँगी इस केक का रिज़ल्ट क्या है।
बहुत ही बढ़िया परफेक्ट केक है। आप सेम ऐसा ही प्लेन केक बनाना, क्योंकि मुझे पता है सबके घरों में आइसिंग ज़्यादा पसंद की जाती है। वो तो हमारे ही घर है जो बच्चों को आइसिंग ख़ास पसंद नहीं, तो इसलिए जबकि मैं क्रीम लेके भी आई थी इस बार।